नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल आयरुवेद ज्यान में दोस्तों आज मैं आपको एक ऐसी विधी के बारे में बताने जा रहा हूँ जो कि आपके जीवन में परम उपियोगी है और दोस्तों इस परियोग को करने से आपका सहस्तरार चक्र जागरित हो जाएगा और यह है बहुत ही साधरन और सरल परियोग है इसे बालक, बच्चे, ब्रद, इस्त्री, पुरुष कोई भी कर सकता है दोस्तों दोस्तों आयरवेद में कहा गया है यद ब्रह्मांडे तद पिंडे जो इस ब्रह्मांड यानि इस आकास प्रत्वी सब में है वह ही सब कुछ हमारे सरीर में है जो आपको ये ब्रह्मांड दिखाई देता है उसमें ग्रह, नच्चत, सूर्य, तारे, देव, सक्तियां जो कुछ है वो सब हमारे ही सरीर में हमारे अंदर, हमारी आत्मा में विद्धमान है तो दोस्तो आज मैं सहस्त्रार चक्र को जागरत करने की एक बहुती सरल और सहज विधी का वर्णन कर रहा हूं ध्यान से सुने और इसे अपने जीवन में प्रियोग करें दोस्तो यहाँ प्रियोग घेरंड सहिता में वर्णित है आयरुवेद के प्रसिद विद्वान और योग के ख्याति प्राप्त स्वनाम धन्द विद्वान घेरंड रिसी जिनोंने यह प्रियोग अपनी सहिता में लिखा है तो सहस्त्रार चक्र को जागरत करने का यह सरल प्रियोग है और यहाँ एक दिन करने का प्रियोग नहीं है कि कोई यह सोचे कि एक दिन कर ले और सहस्त्रार चक्र जागरत हो जाएगा दोस्तो आचारी गिर्यान ने लिखा है दिने दिने यानि प्रति दिन यहाँ प्रियोग करना है तब यह आपको फल देगा यह इस तरह है, जिस तरह हम नित्य भोजन करते हैं, नित्य स्नान करते हैं, उसी तरीके से यहाँ नियम बनाना पड़ेगा तब इसका आपको, अगर आप नित्य प्रति करेंगे, तो कुछ दिनों में आपको इसका फल दिखाई देगा तो दोस्तो सहस्त्रार्चक्र होता है हमारे सिर्पे जहां हम सिखा रखते हैं यानि जहां ब्राम्मन लोग, सादु संत या जो भी कोई सिखा रखते हैं चोटी तो यह इस्तान हमारे सर के बिलकुल पीछे की तरफ होता है तो यहां सहिस्त्रार चक्र होता है दोस्तों और सहिस्त्रार चक्र हमारे बुद्धी विवेक सोचने विचारने की सक्ती का मुख्य केंदर होता है यहीं से हमारा मस्तिस्क का कारिय संचालन होता है तो मस्तिस्क के कार्य संचालन का मुख्य केंद्र सहिस्त्रार चक्र है और सहिस्त्रार चक्र जब जागर्ट हो जाता है तो आलस से तो यूही समाप्त हो जाता है और विचारों में एक क्रांति आ जाती है बिचार परम पवित्र होते हैं पूरा शरीर एक प्रकार की उर्जा से भरा हुआ होता है बिना किसी ठकान के मनुष्य से अपना कारिय कर सकता है तो दोस्तों सहस्त्रार चक्र को जागरित करने के लिए आपको सुहा ब्रह्म अउर्थ में उठना होगा लगवख चार से पाँच वजे तक इसनान आदे कर्म से निप्रत होकर इसनान के तुरंत बाद आप कोई भी नारियल का तैल सरसो का तैल जो आप लगाते हैं या तिल का तैल वो आप अपने बाई हतेली पर रख लें और दाएं हाथ के अंगुष्ट से इस तरह वो तैल इस तरह लेकर और आपको 10 या 20 वर क्लॉक वाइज इस तरीके से आप मेरा हाथ देख रहे होंगे ऐसे और एंटी क्लॉक वाइज 20 वार ऐसे ऐसे आप जितनी संख्या में कर सकते हैं 20, 30, 40 तो सहस्तरार चक्र की मसाज करें तेल से तो दोस्तों आपने देखा हुआ कि अधिकतर लोग हम सभी जब ना लेते हैं तो हम पूरे सरीर में और सर में तेल लगा लेते हैं लेकिन हमारा ध्यान सर के पीछे के भाग पे नहीं जाता जहां सहस्तरार चक्र होता है जहां हम चोटी रखते हैं तो यही कारण है कि यह सहस्तरार चक्र की जो सकती है वह सुसुप्त हो जाती है विस वही होती है यह होती तो प्रतेक मनुस में है लेकिन यह जागरे तवस्ता में नहीं होती है और इसे जागरे तवस्ता में लाने के लिए प्रते दिन नहाने के तुरंद बाद सरसो तिल अत्वा नारियल जो भी तेल आप लगाते हैं उसे बाई हतिली पर रखें और दाए हाथ के उठे से यहां क्लोक वाइज और एंटी क्लोक वाइज इस तरीके से इसकी मसाज करें तो आप देखोगे कुछ ही दिनों में आपको इसका प्रवाब दिखाई देगा एक अलग ही प्रकार की उर्जा से आपका सरी रोत रहेगा ठकान आलस से आती सर दूर रहेंगे विचार एकदम पवित्र और उत्कृष्ट हो जाएंगे विचारों में एक प्रकार की सफाई आ आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट कर बताएं और हमारे चैनल को अगर आपने अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट करें जैहिंद जैभारत